नमस्कार दोस्तों, Fantasy Talent HuB YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में कवर करेंगे नीदरलैंड और वेस्ट इंडीज के बीच होने वाले सेकंड ODI मैच को। पहला मैच हमारा बहुत ज़बरदस्त रहा था, वन साइडेड विनिंग हमने की थी। अब ऐसा ही कुछ सेकंड मैच में भी करेंगे। दोस्तों काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जो कि पिछले मैच को देखकर टीम तैयार कर लेंगे, लेकिन दोस्तों पिछले मैच में कुछ ऐसे अच्छे प्लेयर थे जो कि नहीं चले, लेकिन वो आपको बेहतर करके दे सकते हैं। उनके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को ध्यान से देख लेना। छोटा सा वीडियो तैयार किया है जिससे आप आसानी से एक अच्छा कॉम्बिनेशन तैयार कर सकें। और साथ ही दोस्तों सबसे ज़रूरी काम है कि आप लोग हमें Telegram पर ज्वाइन कर लें, क्योंकि इस मैच में Toss बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और Toss के बाद आपको क्या करना है ये मैं आपको Telegram पर बता दूंगा। तो इसके लिए आप क्या करिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, जो पहला लिंक है उस पर क्लिक करके Telegram को ज्वाइन कर लो, या फिर आप सर्च कर सकते हो। इसके लिए बस आपको करना क्या है, आपको Telegram पर जाके लिखना होगा F T H eight double seven. इसका इस्तेमाल करके भी आप हमें Telegram पर ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, लाइक के साथ में आगाज करते हुए आगे बढ़ते हैं। वेन्यू दोस्तों वही वाला है जहां पर पिछला मैच भी खेला गया था, वीआरए ग्राउंड है। इस मैदान पर टोटल अभी तक 21 मैचेस हो चुके हैं। 12 बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को जीता है। हालांकि दोस्तों ये इतने मायने रहेगा नहीं, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ की टीम चाहे पहले बैटिंग करे चाहे सेकंड बैटिंग करे, जीतने के चांसेस उसके लगभग 98% है, लगभग 98% है। मात्र 2% ही चांसेस हैं कि नीदरलैंड मैच को विन करे। अभी तक इस मैदान पर अगर आप हाईएस्ट स्कोर देखोगे ना तो फोर फोर थ्री मतलब 443 रन इस मैदान का हाईएस्ट स्कोर है। और दोस्तों वो श्रीलंका ने बनाया। मतलब वेस्ट इंडीज़ के पास मौका है कि वो पहले बैटिंग करे, एक अच्छा स्कोर बना सकती है, क्योंकि बैटिंग विकेट आपको यहाँ पर देखने मिल जाएगा। बैटिंग विकेट मैंने क्यों कहा, क्योंकि आप देखिए जब नीदरलैंड ने इस मैदान पर पिछले मैच में पहले बैटिंग की तो उसने कितनी आसानी से 240 का स्कोर कर लिया था। 240 रन नीदरलैंड की टीम ने कर लिया, मतलब एक अच्छा खासा बैटिंग विकेट है। बॉलर्स को उतना सपोर्ट इस विकेट से नहीं मिला पिछले मैच में। हालांकि इस वाले मैच में यूज्ड विकेट का इस्तेमाल हो सकता है, तो ऐसे में वो जो स्कोर है वो थोड़ा सा कम आपको देखने मिल जाएगा, बॉलर्स का रोल थोड़ा सा और ज़्यादा देखने मिल सकता है। वेस्ट इंडीज़ ने दो सौ उनचास का स्कोर किया, 3 विकेट उन्होंने गंवाए थे अपने। और यहाँ पे जो स्कोर करने वाले प्लेयर थे नंबर 6 पर बैटिंग करने आए थे तेजा, तेजा यहाँ आए, अट्ठावन रनों का स्कोर किया था उन्होंने। शाई होप दोस्तों जो कि हमारे कप्तान थे, उन्होंने 119 रनों का स्कोर किया, 6 विकेट निकाले थे फास्ट बॉलर्स ने, 4 विकेट स्पिनर्स के खाते में हमने देखे थे। और इसके पहले जो मैचेस खेले गए थे वहाँ पे नीदरलैंड ने एक बार 216 का स्कोर किया था और फास्ट बॉलर्स स्पिनर्स दोनों को बराबर विकेट मिले थे। यहाँ पे नीदरलैंड ने एक सौ नवासी किया था और नेपाल चेस नहीं कर पाई थी। और यहाँ पे आप देखोगे 12 विकेट फास्ट बॉलर्स को तो 8 विकेट स्पिनर्स के खाते में देखने मिले। बाकी अगर इस मैच की अगर मैं आपको थ्योरी बता दूं छोटे से में, तो वो ये है कुल मिला के आपको जो वेस्ट इंडीज़ की टीम है वो डोमिनेट करेगी, उसके जब भी वो गेंदबाजी करेगी तो ज़्यादा विकेट निकालेगी। नीदरलैंड की तरफ से थोड़े से कम विकेट्स आपको देखने मिलेंगे, लेकिन नीदरलैंड के जो बल्लेबाज हैं वो आपको स्कोर करके दे सकते हैं, क्योंकि पिछले मैच में भी उन्होंने 240 का आंकड़ा पार कर लिया था।
अब लास्ट मैच जब ये दोनों टीमें आमने सामने हुई तो क्या हमने देखा है, ज़रा वो आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे नीदरलैंड की टीम 240 का स्कोर किया था, डकवर्थ लुइस के मेथड की वजह से दो सौ सैंतालीस रन चेज करने थे वेस्ट इंडीज़ की टीम को और उन्होंने किया था दो सौ उनचास रन का स्कोर। अब यहाँ पे स्कोर करने वाले प्लेयर थे विक्रमजीत सिंह, लास्ट मैच में हमारी टीम में शामिल थे। अब इस मैच में लगभग 60% लोगों ने उन्हें टीम में रख लिया है। 47 का स्कोर किया था और इसके बाद मैक्सो दाऊद, ये तो कंफर्म पिक में रहेंगे, इन्होंने 39 का स्कोर किया। मूसा अहमद दोस्तों 13 रन का स्कोर किया, अकील हुसैन ने इन्हें आउट किया था और यहाँ पे अकील हुसैन के खाते में दो विकेट आ चुके थे। फिर है दोस्तों बस डिलीट्स है जिन्होंने 17 रनों का स्कोर किया, साथ में दोस्तों इन्होंने गेंदबाजी भी की थी। और यहाँ स्कॉट एडवर्ड दोस्तों इन्होंने कुछ खास नहीं किया, विकेट कीपर है तेजा, तेजा ने अट्ठावन रनों का स्कोर किया था। नॉर्मली दोस्तों अगर आप इनका देखोगे तो ये आपको गेंदबाजी सेक्शन में मिलेंगे, लेकिन जल्द ही अगर ऐसी बैटिंग करते रहे तो ऑलराउंडर सेक्शन में आपको नजर आ जाएंगे। और पीटर सिलर, सिलर ने चौदह रनों का स्कोर किया था और यहाँ पे लॉगन वैन बीक ने दोस्तों जिन्हें काइले मेयर्स ने आउट किया, उन्होंने ग्यारह रनों का स्कोर किया। लॉगन वैन बीक हमारे डिफरेंशियल पिक थे कैप्टन वाइस कैप्टनसी में, अगर आपने मेरा पिछला वीडियो देखा होगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि काइले मेयर्स और अकील हुसैन को दो विकेट मिले, बाकी सभी गेंदबाजों के खाते में एक एक विकेट हमने देख लिया था। एंडरसन फिलिप दोस्तों बहुत ज़्यादा महंगे साबित हुए, लगभग आठ की इकोनॉमी से रन दिए, मतलब उतनी बेहतर गेंदबाजी इन्होंने नहीं की। इसके बाद नीचे आएंगे तो शाई होप जिनसे स्कोर की उम्मीद थी तो इन्होंने स्कोर किया एक सौ उन्नीस का। शैमरा ब्रूक्स ने साठ रन किया। अब दोस्तों ये भी आपके पास में कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए दोनों बेहतर चॉइस है। फिर है दोस्तों निक बोनर, इन्होंने स्कोर नहीं किया था, लेकिन दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि ये स्कोर करने में सक्षम है, आपको एक अच्छा स्कोर करके दे सकते हैं। अभी हाल ही में जब टेस्ट मैचेस इन्होंने खेले थे ना, वहां पे इन्होंने बहुत ज़बरदस्त पारियां खेली थी और ये मान लीजिएगा ये टेस्ट मैच जैसा ही रहने वाला है अभी वेस्ट इंडीज़ के लिए। और निकोलस पूरन, इनके बारे में शायद मुझे बताने की ज़रूरत है नहीं। और ब्रेंडन किंग ने अट्ठावन का स्कोर किया था पिछले मैच के अट्ठावन की वजह से इस मैच में इक्यासी परसेंट सिलेक्शन हो गया इनका। और विकेट निकाले थे लॉगन वैन बीक ने, जिससे हमें उम्मीद भी थी। अब यहाँ पे आइए और वेन्यू रिकॉर्ड के बारे में बात करते हैं और नीदरलैंड पे ज़रा नज़र रखेंगे। जिन लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही Telegram पे ज्वाइन कर देना, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब विक्रमजीत सिंह एक पारी में सैंतालीस रन, मूसा अहमद एक पारी में तेरह रन। बाकी दोस्तों बस डी लीड है जिन्होंने सैंतालीस का स्कोर किया, सिर्फ पंद्रह के एवरेज को मेंटेन कर रहे हैं। पीटर सिलर इस मैदान पे नौ के एवरेज को मेंटेन कर रहे हैं और स्कॉट एडवर्ड दोस्तों चालीस रन तेरह के एवरेज को मेंटेन कर रहे हैं इस मैदान के ऊपर। अगर बात करें गेंदबाजी की तो पीटर सिलर सात विकेट, सात पारियों में सात विकेट निकाल चुके हैं। बाकी जो दूसरे गेंदबाज हैं उन्होंने पिछले मैच में जो परफॉर्मेंस किया था वही उनका इस ग्राउंड का रिकॉर्ड है। अब यहाँ पे जो पहला नाम है विक्रमजीत सिंह का, विक्रमजीत सिंह को हमने पिछले मैच में अपनी टीम में शामिल क्यों किया था मैं आपको बता दूं। मैंने सभी खिलाड़ियों का एवरेज स्कोर देखा तो विक्रमजीत सिंह का जो एवरेज है वो लगभग 26 से 27 के आसपास था और विक्रमजीत ने उसी के अकॉर्डिंग स्कोर किया, 47 का स्कोर करके आपको दिया था। और इस टीम की तरफ से कुछ इक्का दुक्का प्लेयर ऐसे हैं जिनका जो एवरेज है वो काफ़ी हद तक 25 से ऊपर है और उसमें एक नाम विक्रमजीत सिंह का है। तो इस मैच में भी विक्रमजीत सिंह हमारी टीम में जगह बनाएंगे, अब चाहे वो जीरो पर आउट हो जाए। इनके आउट होने का तरीका था पिछले मैच में ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज मतलब अकील हुसैन ने आउट किया था। बाकी इसके पहले जो इन्होंने तीन मैचेस खेले थे उन तीनों मैचेस में उन्हें right arm medium fast bowler ने आउट किया था, मतलब एलजारी जोसेफ और जो एंडरसन फिलिप है उनके पास एक अच्छा मौका है, साथ में काइले मेयर्स है। इसके बाद मैक्सो दाऊद है। मैक्सो दाऊद दोस्तों उनतालीस रनों का स्कोर किया और ये आपको मैक्सिमम लोगों की टीम में मिल जाएंगे क्योंकि पुराने प्लेयर हैं और काफ़ी हद तक बेहतर भी हैं। बारह पारियों में तीन सौ निन्यानवे रन, लगभग चालीस की एवरेज को मेंटेन कर रहे हैं, जिसमें तीन बार ये पचास से ऊपर का स्कोर कर चुके हैं। लेग ब्रेक गेंदबाज ने मतलब जो हेडन वॉल्श जूनियर है उन्होंने इन्हें आउट किया था। राइट आर्म ऑफ ब्रेक इनकी कमजोरी है, पर सामने वाली टीम के पास में ऑफ ब्रेक गेंदबाज है नहीं। अब इसके नीचे आप आओगे तो मूसा अहमद है, तेरह रनों का स्कोर किया और बारह का इनका एवरेज है ओवरऑल, ओवरऑल भी इनका बारह का एवरेज है, इसीलिए हमने इन्हें टीम में नहीं रखा और ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज ने इन्हें आउट किया था। इसके बाद दोस्तों यहाँ अगला नाम है बेस्ट डी लीडी का है, जिन्होंने दोस्तों बैटिंग के साथ में गेंदबाजी भी की थी पिछले मैच में, तीन से चार ओवर डाले थे। अब ऐसे में ये जो बंदा है आपके लिए ग्रैंड लीग वाला प्लेयर बन चुका है, क्योंकि अब ग्रैंड लीग में क्या होगा, अगर इन्हें गलती से भी एक विकेट मिल जाता है तो 25 पॉइंट तो सीधे बन रहा है, साथ में ही आपको 17 या 20 रन तक करके दे दे, क्योंकि इनका जो एवरेज है वो भी लगभग 17 के आसपास का है, तो ऐसे में 20 रन आप मान सकते हो। और साथ में अगर एक विकेट मिल जाए तो वो 25 पॉइंट वो इनके एक्स्ट्रा हो सकते हैं जो आपको ड्रीम टीम में शामिल होने के लिए स्पेस देंगे। इसीलिए जो बेस्ट लीडी है इनको आप जीएल में कम से कम एक से दो टीमों में ज़रूर ट्राई करिएगा। इनकी जो वीकनेस है ये किसी भी प्रकार के स्पिनर को नहीं खेल पाते, अगर इनके सामने लगाया जाए लेग ब्रेक या फिर लगाया जाए ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज, ये सभी के सामने थोड़ा परेशान रहते हैं। हालांकि पिछले मैच में इन्हें right arm medium fast bowler ने आउट किया था। इसके बाद स्कॉट एडवर्ड है, इनके पास भी एक अच्छा एवरेज है, लगभग 27 के एवरेज को ये मेंटेन कर रहे हैं। Right arm medium fast bowler ने आउट किया था और दोस्तों ये विकेट कीपिंग भी करते हैं तो ग्लव से भी स्कोर करके आपको दे सकते हैं। तो यहाँ आपके पास ये एक और अच्छी चॉइस है जिसे आप जीएल में ट्राई कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों तेजा है, तो अब इन्होंने पिछले मैच में किया था डेब्यू और लगा दिया पचास। अब एक मैच के बेसिस पे काफ़ी सारे लोग इन्हें टीम में तो रख रहे हैं, लेकिन अभी के लिए मैं एक बार और इन्हें अवॉइड करने के बारे में सोच रहा हूँ। वैसे दोस्तों ये पीटर सिलर से ऊपर बैटिंग करने आ गए थे, ध्यान रखिएगा। तो पीटर सिलर जो कि गेंदबाजी भी करते हैं और तेजा से लास्ट मैच में गेंदबाजी नहीं कराई गई। अगर इनसे गेंदबाजी कराई जाती है तो मैं इनको अपनी टीम में पिक करने के बारे में सोच सकता हूं। और इन्होंने लास्ट मैच में 58 नॉट आउट किया। फिर पीटर सिलर की अगर बात करें तो 14 रन का स्कोर किया था लास्ट मैच में, 12 का ही इनका एवरेज है पिछले एक साल के अंदर और 5 विकेट इन्होंने निकाले हैं। लॉगन वैन बीक की अगर बात करें तो इन्होंने 11 रन का स्कोर किया, साथ में 2 विकेट निकाले। लॉगन वैन बीक हमेशा आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक का काम करेंगे, खासतौर से अगर ये पहले गेंदबाजी करते हैं तो आप इन्हें अपना वाइस कैप्टन भी बना सकते हो, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हो कि इन्होंने पहले गेंदबाजी करते हुए 3 पारियों में 9 विकेट निकाले हुए हैं और सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करते हुए 6 पारियों में 7 विकेट इनके खाते में शामिल है। इसके बाद दोस्तों रेयान है, कोई विकेट इन्हें नहीं मिला, और विवियान है जिन्हें भी कोई विकेट नहीं मिला, इनके खाते में 11 में 12 विकेट हैं। और लास्ट में आर्यन दत्ता हैं, ऑफ ब्रेक गेंदबाजी करते हैं और 6 पारियों में 5 विकेट ये अभी तक निकाल चुके हैं। इसके बाद यहाँ से अगर हम बात करते हैं वेस्ट इंडीज़ के बारे में, वेस्ट इंडीज़ का ग्राउंड रिकॉर्ड वही है जो इन्होंने पिछले मैच में खेला था इस मैदान पे, तो एक मैच लिखने से कोई फ़ायदा नहीं था इसलिए नहीं लिखा। बाकी शाई होप 119 किया था नॉट आउट, और दोस्तों इनसे आपको ऐसा ही स्कोर मिलेगा स्पेशली सेकंड इनिंग में। आप देख सकते हो कि पिछले एक साल के अंदर इन्होंने सेकंड इनिंग में 2 बार 50 और 2 बार शतक लगाया है। ठीक है, 7 पारियों में लगभग 54 के एवरेज को मेंटेन किया। अब पहली पारी की अगर बात करते हो ना तो पहली पारी में ये जो रिकॉर्ड है थोड़ा सा कम हुआ है, 5 पारियों में 24 के एवरेज को मेंटेन किया है और एक ही 50 इन्होंने किया। हालांकि अभी दोनों कंडीशंस में कैप्टनसी के लिए यही एक बेहतर चॉइस है। फिर शमर ब्रूक है, 60 रन का स्कोर किया। अब आपके पास ये दोनों ऐसे पिक है जिन्हें आप कैप्टन वाइस कैप्टन अपना रख सकते हो। और इन्होंने 7 पारियों में 253 रनों का स्कोर किया था, लगभग 36 के एवरेज को मेंटेन कर रहे हैं। पिछले मैच में इन्हें right arm medium fast bowler ने आउट किया। इसके बाद दोस्तों एन बोनर है, राइट हैंड बैटिंग करते हैं। पिछले मैच में आते ही अपना विकेट गंवाकर चले गए थे, लेकिन दोस्तों ये आपको स्कोर करके दे सकते हैं। मैंने आपको बताया है कि ये रिसेंटली जो टेस्ट मैचेस इन्होंने खेले हैं, जो आखिरी जो टेस्ट मैचेस इनके निकले वहाँ पे इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था। 4 पारियों में 51 रन और सिर्फ 12 के एवरेज को मेंटेन कर रहे हैं, सिर्फ 12 के एवरेज को। लेकिन सामने टीम कौन सी है? नीदरलैंड है, और नीदरलैंड से स्कोर कर सकते हैं। इसके बाद निकोलस पूरन है दोस्तों, 7 रन पर आउट हो गए थे, 20 का एवरेज है सिर्फ पिछले एक साल के अंदर। मतलब स्ट्रगल तो निकोलस पूरन भी कर रहे हैं। तो इनको मैं टीम में तभी रखूंगा जब वेस्ट इंडीज़ पहले बैटिंग कर रही होगी। अगर वेस्ट इंडीज़ सेकंड बैटिंग कर रही होगी तो मैं इन्हें अवॉइड करके जाऊंगा। और 12 पारियों में एक रन, 20 का एवरेज है इनका, जिसमें एक बार ये 50 कर चुके हैं। और इनके आउट होने का तरीका था पिछले मैच में right arm medium Brandon King. दोस्तों नंबर 5 पर आएंगे monkey king, sorry Brandon King. 58 not out इन्होंने स्कोर किया, बहुत कम गेंदों में ये स्कोर इन्होंने कर लिया था। 8 पारियों में 200 रन और पहला 50 है ये इनका अभी ODI क्रिकेट में।
फिर दोस्तों काइले मेयर्स गेंदबाजी की विकेट निकाले वो भी पूरे दो, और हम सोच रहे थे कि बल्लेबाजी करेंगे, लेकिन अब इन्हें गेंदबाजी के लिए इस्तेमाल कर रही है टीम, तो यहाँ ये अपने 10 ओवर्स कंप्लीट करके आपको देंगे। हालांकि पिछले मैच में कैसी कार्टे से गेंदबाजी नहीं कराई और इनसे कराई भी नहीं जाएगी। मैंने इनका लिस्ट का रिकॉर्ड देखा, वहाँ पे भी इन्होंने ज़्यादा गेंदबाजी नहीं की है, तो एक आधे ओवर कर लें वो एक अलग बात है। तेईस पारियों में 501 रन इन्होंने लिस्ट ए क्रिकेट में किया है, जिसमें एक शतक और तीन पचास शामिल हैं। इसके बाद एलजारी जोसेफ हैं, लास्ट मैच में सिर्फ एक विकेट मिल पाया था, लेकिन अगर पहले गेंदबाजी कर रहे हैं तो हमेशा फोकस करने वाले प्लेयर हैं, क्योंकि नौ पारियों में 16 विकेट निकाले हैं। हेडन वॉल्श जूनियर 15 पारियों में 22 विकेट इनके खाते में शामिल हैं, ये भी पहली पारी में ज़बरदस्त करते हैं, 11 में 16 विकेट इनके पास हैं। और एंडरसन फिलिप जिन्हें लास्ट मैच में एक विकेट मिला था और इन्होंने दो पारियों में अभी तक सिर्फ एक ही विकेट निकाला है। और अकिल हुसैन की अगर बात करें तो ये लास्ट मैच में दो विकेट निकाल चुके थे, पंद्रह पारियों में 25 विकेट इनके खाते में शामिल है। और पहली पारी में 12 विकेट हैं तो दूसरी पारी में इन्होंने 13 विकेट निकाले, ये दोनों पारियों में बेहतर करते हैं, तो टोटल ये अभी तक 25 विकेट निकाल चुके हैं। अब यहाँ से आपके सामने क्लियर हो चुका है कि कौन सा प्लेयर क्या परफॉर्मेंस आपको दे सकता है। अगर कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करते हैं तो कैप्टनसी में शाई होप, अकिल हुसैन और अल्जारी जोसेफ, ये तीन एक अच्छी चॉइस, और साथ में शेमरा ब्रुक्स को भी ऐड करके चलिएगा, एस ब्रुक्स को भी आप ऐड कर लेना यहाँ पे, ठीक है। डिफरेंशियल पिक हमेशा की तरह एक बार फिर से लॉगन वैन बीक हैं, क्योंकि दोस्तों बैटिंग कर लेते हैं, 20 रन तक के प्लेयर हैं और कम से कम दो विकेट निकालने वाले प्लेयर हैं। खासतौर से अगर पहले गेंदबाजी करते हैं तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा कम से कम तीन टीमों में इन्हें वाइस कैप्टन, कम से कम तीन टीमों में। अब हम टीम कॉम्बिनेशन देख लेते हैं और उम्मीद करता हूं कि वीडियो आप लोगों को काफ़ी हद तक समझ में आया होगा। और जिन लोगों ने लाइक और शेयर नहीं किया है कर दो और कमेंट करके बताओ कि कैसा लगा। Real11 एप्लीकेशन पर जो हमारा जो टीम है वो देख लीजिए, यहाँ पे आप देखोगे शाई होप कैप्टन है और यहाँ पे विक्रमजीत सिंह टीम में शामिल है, मैक्सो दाऊद है, निक बोनर है और शेमरा ब्रुक्स है। यहाँ पीटर सिलर को चेंज करने के बारे में सोच रहा हूँ, तेजा तेजा को टीम में रख सकते हैं। और लॉगन वैन बीक है, Kyle Mayers, Alzarri Joseph, vice captain में अकिल हुसैन और हेडन वॉल्श जूनियर है। कुछ बदलाव होंगे Toss के बाद में जो मैं आपको क्लियर कर दूंगा Telegram पे। और जो हमारा दूसरा कॉम्बिनेशन, मतलब जो दूसरी टीम Dream11 की टीम है वो भी आप देख लीजिए। तो यहाँ पर भी चेंज कुछ भी नहीं है, वही टीम जो आपको Real11 पर दी है और यहाँ तक कि लगभग ढाई क्रेडिट बचे हुए हैं, तो कोई भी चेंज आप कर सकते हो। काफ़ी सारे लोग ब्रेंडन किंग को रख रहे हैं, वो अभी मेरी नज़रों में फिट नहीं बैठ रहे हैं तो उनको मैंने नहीं रखा है। अगर आपको लगता है कि वो अच्छे पिक हैं तो रख लीजिएगा, क्योंकि अगर मैं आपको परसेंटेज दिखाऊं, सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज भी देखिएगा तो पूरन का तो दोस्तों 35% हो गया गिर के, क्योंकि पिछले में जल्दी आउट हुए। और इसके बाद बैटिंग में अगर आप देखोगे तो ब्रेंडन किंग का 82% लोग ऐसे हैं जो इन्हें टीम में शामिल कर रहे हैं। आप यहाँ पे देखें 82% है। तो अगर आप इन 82% लोगों में शामिल होना चाहते हैं तो बिल्कुल हो सकते हैं।
कोई डाउट, कोई दिक्कत नहीं है, इन्होंने स्कोर किया था, कर भी सकते हैं, लेकिन मैं हमेशा रिस्क लेना पसंद करता हूं, इसलिए मैं एक रिस्क के साथ में जा रहा हूं जिसमें निक बोनर को सिर्फ बारह परसेंट लोगों ने टीम में रखा है। अगर सेम टीम बन गई तो फिर क्या फ़ायदा, इसलिए एक रिस्क मैं यहाँ पे ले रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों से मैं फिर मिलूंगा अभी Telegram पे जब अपडेट आएगा। बाकी अगली वीडियो की मैं तैयारी करता हूँ, अगर तैयार होती है तो जल्दी आपको वो भी मिल जाएगी। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।